नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स चारों और कुद्रत का फैला कैसा ये अंधेरा है मौत का तांडव है गिद्धों का डेरा है ना पेड़ों की चाव है ना कहीं बसेरा है इस भयानक राद का नहीं कोई सबेरा है मौत के खेल से बचने भाग रहे हैं ये लोग इसी धर्ती से जुड़े थे क्यूं भूल रहे हैं ये लोग दुख पीड़ा और चारों और निराशा है न जीने की और न जीवन की आशा है कहीं भी दुनिया में ना पड़े धर्ती पर सूखा इंसान सब कुछ से सकता है और नहीं रह सकता भूखा मेरे जिने की ताकत को भूख निगल चुकी है मुझे मेरे हाल पर छोड़कर चलाजा बाबुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् चाची मेरी मा की जिन्दगी के लिए रोटी का सवाल है चाची मुझे अनाथ होने से बचा लो मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है बगवान के लिए मुझे रोटी दे दो मेरी मान नहीं तो मर जाएगी चाची ववी नहीं कोईट्द्दध्द्द्द्द्द अर बार बेला जार बार ऑ्राट लार अजर बार बार जार बार रहाए जाए जार जो जो नार जार बढ़ा है झाल पाल एड़ झाल था हुआा जजा पाल मोरत हो जबी पाल टो खो झाल चुछ बाल पाल फ्छाद डाल बट्रत आर था प्रुदर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आगे लिए कि ले मा ये रोटी खा ले मा तुझ में ताकत आ जाएगी तू चल सकी की मा मा क्या हुआ मा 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 मत ये क्या हुआ मा मत ये मुझे छोड़ के नहीं जा सकती मा बेटा रोने से मनने वाले वापिस लोटकर नहीं आते हैं अपने आसों पहुंच आज तुने जिन्दगी का आखरी सबक भी सीखिया कि मांगने वाले को ठोकर मारती है ये दुनिया और छीनने वाले के सामने सब दुम पिलाते हैं अपनी तकदीर खुद लिखने वाले का साथ देता है ये सुल्तान हाथ पकड़ मेरा और चल मेरे साथ कर बेटा चल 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 मेरे साथ आव बेटा आओ घबराओ मत यह सुल्तान की छोटी सी रियासत यह सब मेरे बच्चे हैं और यह अब्दूल है मेरा भांजा यह कार खाना यहीं थलाता है क्या देख रहे हो यह कट्टा यह रिवॉल्वर यह तमंचे दिच्चो दिच्चो चलाओ गे यह लो यो लो बेटा तुम्हें देखकर मुझमें दबी हुई हस्रतें फिर से किसी कुरेदे हुए घाथ की तरह ताजी हो गई मेरी अकल और तुम्हारा होसला ये मुझे काम्याबी की आखरी शीकर तक पहुचाएगा और तब ये सुल्तान में खिताब देगा पाशा पाशा जैसा जैसे जैसे कि कर दो कर दो यागत! झाल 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 सर हमारे इंफॉरमर को काम्यावी मिल गई है सर पक्की खबर लाया है दयायल जी जोलर्स की दुकान वही डकेट लूटने वाले हैं आज रात को सब्सक्राइब पाडब बुदूए पाडब बुदूए पाडब बुदूए ऐन्साफ इस बाबी वोशयरिक्टी दो, बोली मार्दूंगा कर दोरीम तो भान्हीं मैं खर बन्म को सब्ती सी क्षर गिर य हम wspólου कि वक ऊन्म कष़र टे प हम ऊन्म को कुछ Ned जब लड़िए प्रवाज're का्षी थसेकार प्रेंग इसकyty की in मैं तुम लोगों को तीन किंद्रे तक की महलत देता हूं हाथ ऊपर करके गाड़ी से बाहर रिकलाओ एक डो कि अप्दल तेरी लाला चाज मरवा देती है कि अचाज में आसे खुआ है कि अचाज स्काजाइ अचाज वाग कि दरिया से मोती निकाल कर लाया हमारा बाश्शाह 20 साल पहले 20 साल पहले तुझे अपनी उंगली पकड़वा कर अपना हम्रा बनाने का जो हमने फैसला किया था बिल्कुल सभी किया था कि आज कि आज मुझे मेरी सपने मेरी ख्वाइशे हकीकत में बदलती हुए नजर आ रहे हैं कि सुल्तान के हमसफर से तु आज हमराज बन गया चाह बाश्शाह किया यह नजरसे चाह चुन दे सरके थाब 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 दिल मेरा बरके खन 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 चोड़ी खन के चन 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 पायल चन के बोले बार बार मेरे सपनों के राज कुमार मुझे है तेरा इल्दार मेरे सपनों के राज कुमार मुझे है तेरा इल्दार आजा चन अब आजा तजन अब आजा पिया तू आजा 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 मेरे सपनों के राज कुमार मुझे है तेरा इल्दार तेरे बिन नीरी सजन मेरा दिल अब माने ना मेरे दिन केते कटे परदे से तो जाने ना चागिस सोई रहती हूँ, इश्क में खोई रहती हूँ मैं पागर की वानी हूँ, तेरी पे मतानी हूँ बिचरी है लके, बेची जाल है, आपी दिखने मेरा क्या हाल है पुरी है नींदे, नींदे, छेन सही अब आयरा सजब आजा, तलब आजा, बलब आजा आजा, तिया तू आजा, आजा, आजा मेरे सपनों के राज कुमा, मुझे है तेरा इंतजा मेरे सपनों के राज कुमा, मुझे है तेरा इंतजा मुझे है तेरा इंतजा यादों की खुश्बों में धूलू तुझ को खल्यों में ये प्यासी प्यासी वाहे देख रही तेरी राहे ना जाने कब आएगा मेरे खौब सजाएगा लेहराने लगी जड़ा थामने तरपाता है क्यों आजा सामने बतालू मन में मन में तनहार आप जाएना सजन अब आजा तनम अब आजा बनम अब आजा दिवाने आजा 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 मेरे सपनों के राज तुवाँ मुझे है तेरा इंदजा मेरे लपनों के राज तुवाँ मुझे है तेरा इंदजा आजा तनम अब आजा तनम अब आजा तिया तुवाँ आजा आजा मेरे सपनों के राज तुवाँ मेरे सपनों के राज तुवाँ मेरे सपनों के राज तुवाँ तुम्हारे कपड़े फट गए है नई से लवा ले ना आज पहली बार किसी इंसान से मिली हूँ क्या मतलब आज तक सबने मेरे तन को देखा है यह पहला इंसान है जिसने मेरे फटे हुए कपड़े देखे मुबारक हो बार्षा तुम शायद मुझे नहीं जानते लेकिन मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरह पैशानता हूं तुकि तुम्हारे सारे रेकॉर्ड मेरे पास हैं मेरा नाम अर्जुन प्रधान है इंस्पेक्टर अर्जुन प्रधान कल रात दयाल जी जुएलर्स की दुकान लूटकर बड़ी बहादरी और चालाकी से तुम मुझे चक्मा देकर भाग गए तुकि मैंने भी ठान ली है कि मैं तुम्हें रंगे हाथों ही गरफतार करूँ इसलिए पहली और आखरी बार मैं तुम्हें ताकीद करने आया हूं तुम्हें अपनी गरफतारी से बचने के लिए हर बार बहुत अच्छी तक्दीर लेकर जुर्म करना पड़ेगा जबकि तुम्हें गरफतार करने के लिए एक बार सर्फ एक बार मेरे नसीब को मेरा साथ देना होगा तो यहां से निकल जाओ इंस्पेक्टर यह सारी जिंदगी तुम्हें अपनी किस्मत पे रोना होगा यह तक्दीर की लकीर को पीटते रहना होगा पाद्शाह उधार का नसीब लेकर इस दुनिया में नहीं आया उसने अपनी किस्मत खुद बनाई है और हां एक आखरी मश्वरा पाद्शाह या हमेशा के लिए गुनाह से तौबा कर दो या फिर अपने साथियों के साथ इस शहर को छोड़कर चले जाओ क्योंकि मैं अप अब वो चाहें तुम्हारे काम आए या मेरे कुमी फक्त नहीं पड़ता मुझे सौदा मंजूर है श्यटी यह 50-50 का गेम है सुल्तान डेलिवेरी के लिए टाइम हम फिक्स करेंगे और जगा तुम वक्त तीन बज़े जगा राम टेक क्वेरी के पीछे बाश्या चोटी मचली कुए में जी सकती है लेकिन जब बड़ी हो जाती है तो उसको नदी की जुरुद बड़ती है हर बड़ी से बड़ी मचली की खुआश है कि वो समुंदर में जीए मैं गुनाहों की दुनिया के जिस मकाम तक पहुंचना चाहता था अब उदर हकोमत करने का वक्त आ गया है सौधा कल ठीक तीन बजे राम केक क्वेरिस के पीछे होगा थोड़े दिनों के लिए डील आगे करता हो पुलिस बहुत चोकनी हो चुकी है क्या मकलब इंस्पेक्टर प्रधान पुलिस देपार्टमेंट में पहला अफसर है जो इतना इमानदार है जितनी वफादारी से हम अपना धंदा करते हैं उतनी ही इमानदारी से वो अपनी ड्यूटी निवाता है बाश्या उसकी फिकर तुम मत करो मैंने उस पुलिस इंफॉर्मर को मरवा दिया है अब हमारे कार नामों की खबर उस तक कभी नहीं पहुंचेगी झाल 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 प्याव अपने पर्देसी बाबु को भी साथ ले चल आप हम भी तो देखें इस पर्देसी बाबु के साथ तेरी जोडी कैसी रहेगी झाल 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 माझे पे चमके इसके सूरज की लाली होटों से जलके देखो मस्ती की प्याली बल खाए ऐसे जैसे चमपा की ढाली इसकी अराए सारे जग से नीराली मेरा यार दिलदार बड़ा सोना मैं देखो बार बार इसको किने लुटाए देखो ओ चारो दिशाए खुशबू का जोका लेके आए हाँ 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 चाहत के रंगों से है रंग फिजो आए सारे जहां से कहते मेरी ने गोले मेरा यार दिल दार बड़ा सोना मैं देखो बार इसको मेरा यार दिल दार बड़ा सोना मैं देदू सारा प्यार इसको माही मेरा माही मेरी जिंद मेरी जानुए तेरी सदा पे हो गया मैं पुर्वानुए माही मेरा माही मेरी जिंद मेरी जानुए तेरी सदा पे हो गया मैं पुर्वानुए गोरे गोरे रंग इसके निले निले नैना देखे बिन अब तो कहीं आए नहीं चैना हरे रेशम जैसे अंग इसके गेसु जैसे बादल दिल को दिवाना कर धानी धानी आचल शोप बहारों सी लगती है इसकी हर अंगलाई मेरा यार दिलदार बड़ा सोना मेरी दी दूसारा प्याई मेरा यार दिल जार बड़ा सोना में दी दूसारा प्याई से तू भोली तजना है दुनिया बड़ी बेपीर वे पिछड़े की रांजना से कभी भी नहीर वे दूसार बड़ी बेपीर वे पिछड़े की रांजना से कभी भी नहीर वे शेहनाई की सरकमों से मीठी तेरी बाते देखू मैं खाबों में शाजी डोली बाराते यारा तेरे सास्त मेरी शामे है सिंदूरी ना तो कोई प्यास है ना चाहत है अधूरे सो रब दी एक पल भी अब तो सहनी नहीं चुलाई मेरा यार दिल दार बड़ा सोडा मैं देखू बार बार सोड़ा मेरा यार दिल दार बड़ा सोड़ मैं दीदू सारा प्यार सोड़ माखे पे चमके इसके सूरज की लाती खूंखों से छल के देखो मस्ती की व्याती किड़ी लुटाए देखो ओ चारो दिशाए पुषभू का जोका लेके आए हाँ आए मेरा यार दिल दार बड़ा सोड़ा मैं देखू बार बार इसको मेरा यार दिल दार बड़ा सोड़ा मैं दीदू सारा प्यार इसको पाहर बाजार में ड्रक्स देशके हैं मैं करोनों का मुनाफ़ा हो सकता बाशा देखो मैं चाहता हूं को रवुषेट्टी से बात करने के पहले तुम्हें एक दफाव सोचनो अगर मुझे पता होता कि हत्यार की जगत तुम मुझे ड्रक्स दे रहे हो तो मैं शायद तुम्हारा साथ कभी न देता और हत्यारों में तुम्हें कोई बुरा ही नजर नहीं आती रगू जिस दिन ये हत्यार निर्दोश के लिए इस्तमाल होंगे उस दिन मैं ये करने का है तुम्हें मुझे मेरे हक और हद मत समझाओ शेटे अगर तुम्हें हत्यार चाहिए तो लाओ पैसे पैसे लाओ पैसा बंदबस्त करने में मुझे वक्त चाहिए कितने दिन 48 गंटे पर सो आठ बजे दीपा बार आना और अपना सेहर लेकर चले जाना और रुपए देकर अपने हत्यार भी कि अब प्रखुशेटी ने मुझे चत पे बुलाया है अब तो अपना क्याल रखना माल लायो माल देखोगे बेएमान बे असूल नहीं होते तो फिर इसाथ लो और उसाथ दो माल प्रखुशेटी ने करने हैं बाच्छाव बाच्छाव बथेय। तूजियाद है मैंने कहा था क्या दिन मैं तुझे रंगे हाथो के रफदार करोंगा वो देन जाया है बाच्छाव परस्टेम शड़ी Stop it! इसेट, stop it! पाच्छा कि रफार कलो से का पाच्छा कि पाच्छू कि अ कि पड़ु पॉल पॉल बाच्चा करें पॉल कहा हो तुम बाच्चा ना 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 मैं नहीं मांता स्रेप तुम लोगो के कहदने से मेरे घर में रहा तो इसके लिए यह तुम लगो कि हमारी पॉल रिकर कमाल है सारे सवगों गिनादी इसके बावजूत अपनी भांजी को बच्ची को बंद करो यह नाटक बंद करो मामा वाह तुमने तो बेशर्मी की सारे हदे ही पार कर दिये कितनी सफाई से तुमने बस्ती वालों के सामने मुझे कलंकनी और बच्चालं नग्षाबिक दिया मा से दुखना फर्स होता है मा मा की कंधों पर इसलिए उसे मा मा कहते हैं और इक तुम हो इससे तो अच्छा ये होता कि मरते समय मेरी मा मुझे तुम्हें सपने के बचाए किसी अनाथ हाले में डाल देती या फिर मेरा गला ही घोट देती कम से कम इन पवित्र रिष्टों से इंसानिया का बिश्वास तो नहीं हुटता आज पूरे मॉल्ले के सामने इस बात का फैसला होकर ही रहेगा कि इस घर में या देख कुल्टा रहेगी या फिर मैं आज बताने कान है वो लंगा तेरा और क्या रिस्ता है तेरा उसके साथ सपना क्या बात है आज पूरा महुला पूरा समाज ही जानना चाहता है कि क्या रिष्टा है तुम्हारा मेरे साथ इंसानियत को किसी रिष्टे की नाम की जुरूत नहीं होती लेकिन इंसानों को होती है खासकर उन लोगों को जो अपनी गिरिबान में झाकनी की बजाए पड़ोस की रोशंदान में झाका करते हैं आज जो सवालों का पहार उन लोगों ने मेरे सामने खड़ा किया है उनका जानना चाहता है मेरा सपना से क्या रिष्टा है? कौन? कौन? आज के बाद तुम से ये सवाल कोई नहीं पूछेगा कल शाम पांच बजे शिवजी मंदर के पास मैं तुमारा इंतजार करूगा आओगी ना दुनिया की तरह रस्मों की तरह वादों की तरह कस्मों की तरह मौसन की तरह तुम भी बदलत न जाओगे मौसन की तरह तुम भी बदलतो न जाओगे दुनिया बदलती है मौसम बदलते है लेकिन मेरे दिल को बदल नहीं पोगे मौसन की तरह तुम भी बदलतो न जाओगे मौसन की तरह तुम भी बदलतो न जाओगे आसमानों की आगे तुम में बदलत न है दिल के बदले में मैंने प्यार तुम को दिया है धरती की अंबर की खसम मुझे को है तेरी सर की खसम नजरें बदलती हैं अपने बदलते हैं लेकिन मेरे धड़कन को तुम दड़काओगे मौसन की तरह तुम भी बदलतो न जाओगे मौसन की तरह तुम दे बदलतो न जाओगे मौसन की तरह तुम जाओगे मौसन की तरह तुम जाओगे तुम ने थोका दिया तो कुछ भी कर जाओगी मैं तुम जुदा जो हुए तरह देखो मर जाओगी मैं मेरी मनजिल तेरी गाहों में है मेरी जन्नत तेरी माहों में है राही बदलते हैं रस्ते बदलते हैं मैं तोड़के आऊँगा जो मुझ को बुलाओगे मौसन की तरह तुम जी बदलतो न जाओगे मौसन की तरह तुम जी बदलतो न जाओगे बदलतो न जाओगे बदलतो न जाओगे वो नहीं आएगा कर ले कर ले और इंतजार पर इस बुज़ूर के तजर्वे की कसम वो नहीं आएगा वाब आश्या भाई आप बहुत तक्दिर वाले हो जो आटम में बैटके शाजी करने जा रहे हो मेरी भी शाजी मैंने शाजी के लिए शाजी की खास घोड़ी मंगाई जी पता ने किसी पागल ने मिर्ची की बुक्टी उत्रों प्रॉट हुईाय वा डपार, हुईाय वा अप्रों प्रॉट इचाब हुईाय हुईाय प्रणाव शक्तार अब बहुत उंसजार कर लिया मुझे भी मंदिर के पड़ बन करके घर जाना है देखो मुसर इतना खराब हो रहा है ऐसा लगता है जैसे कोई तूफान आने वाला है जासे कुणि चालीती होगे इसकी शादी हुआ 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 होले हैं आखिए रुग भार भार वहोल करते हैं दुग उख पर लुग अज़ थाज खिंग आखिए एखऑन प्राइद टुग प्राइद इंगे प्राइद एड़ेगे कर दो कर दो कर दो ख़जा ख़ण हु कए लाहां कंए RICHुड मुड बस्टार का वहु खव घर दो manipulating हुड करीदय कर्दोर्ण कर्दोर्ण कर्दोर्ट शर्ट जर्ट लार लारी है नहीं कोई गुष्टी है नहीं कोई इंसान नहीं पता नहीं किसका बचा ही कहां से आया आज शाम नुंबई से चलने वाले स्पेशल फ्रें दुर्गटना गस्त हो गई यह ट्रेन पट्री से उतर कर नदी में गिर पड़ी अनुमान है कि इस दुर्गटना में 200 लोगों की जान चली गई तीन सो लोगों से ज्यादा के घायल होने की सूचना है पुलीस और प्रायर प्रिगेड राहतकार्या में लगे हुए हैं माँ माँ मेरे पोट है कितने सालों के बाद हुआ है माँ समाला आपने आपको माँ मां मां सब ठीक हो जाएगा इंस्पेकर हमारे बेटी उबराज को कुछ पता चला है इतने बड़े एक्सिदेंटने एक छोटे से बच्चे को ढूड़ना बहुत मुश्किल होता है जो लोग नदी में बह गए थे उनकी लाशे तो मिल गई पर उसमें में राशों में वहना के थे आप इरे बेटी को क्यों किस्ते करता है आप सिवाप जाके थूड़ने के लिए कितने मृझतों के बादु पर में मारा यह राज मिला बगवाल उसे उसे नहीं चीज सएकता इतनीं आज़ानी से नहीं यहां बुझे ऑरने बच्शे को लाशों मेर ढूशा दूआ सब्धिकुझे की प्लुण का वारा अदर ना जा को सरा का। हाँ कुछ करो अधिस्टा मम्ता उसपे परो से रखो सब ठीक हो जागा सब ठीक हो जागा करला पांच यूवके जिले के तब का सब ही मता सिंया जएसी और भाई दो रुपे का दूद देना मेरा बच्चा बहुत भूख है भाई साब ये मैंने जूटी ने की ये इसके बदले दूद दे तो मुझे देख येलो इसे दो पते इस कुछा तक्त की बच्चा ने लिगा तो इस वाज जया यहाँ प्रव हुआ बस्त भॉन तो मंदिर क्यों नहीं पहुंचे इसी कॉंसी मुझीवत आपड़ी थी जो मुझसे भी बढ़कर थी आरा समाना मुझ पर हस रहा है पूरा समाज मुझ पर थुक रहा है और इसकी वज़त तुम हो फिर तुम सपना में बहुत बुरी तरह से पस गया था जिंदगी और मौत की बीच में किसी एक को चुना था चुनना पड़ा तो अपकर बच्चा लेकर आए मेरे साबने तुमने मुझे शालमादी किया है तुम परे भी हो परे भी तुम तुम शादी शुदा हो पर तरहाँ परदे शादी 15 कपर सादी 15 करदो mesi ए जायाए ए हिरी चारव में मुझे टुम उक्षाव साहराँ ुए 2 इंड़ से हो हो बचलए बाचा है एमताब बचलएज खाखार बाचा का Herr काहा है am लुद्ट क्यों इस मासूम को लाकर मेरी गोद में डाल दिया तुने क्यों ये जमेदारी सौब कर एक अंजान रिष्टे के साथ मेरा नाता जोड़ना चाता है क्यों क्या तु ये नहीं जानता कि मैं कौन हूं क्या हूं ना मेरे पास आज है ना आने वाला कल अपनी बरबादी और बेबसी के सिवा मेरे पास इस बच्चे को देने के लिए कुछ होगी है अज एक पापी की सुनिया इस बच्चे को तू अपने पास रख इसकी परवरिश कर इसकी देखवाल कर इसकी वासत कर देख रहा है उपर वाला रोक रही है सुनी राहे ओ मेरे बेदर्द मुसाबे थाम ले आके मेरी बाहें जाने वाले ओ जाने वाले जाने वाले देखे इतना दर्द मेरे दिल को यू तरपाने वाले ना जा मुझे छोड़के जाने वाले जाने वाले जाने वाले जानवर हैवान है जो किसी के घम को बाते बस वही इनसान है बे सहारों का सहारा जो यहां बन जाता है सच्चे मानों में मजीहा बस वही कहलाता है अपने दिल के इस टुकडे से इस तरह मोड़ के ओ जाने वाले ओ जाने वाले ओ जाने वाले मैंने वफा तुने की बेवफाई छूटिं पसं तेरा वादा था जूटा मैंने भरूसा किया तुने लूटा आखों से आशू पहते रहेंगे तु बेवफा है कहते रहेंगे तु गया में देद मेरे दिल का शीशा खोड़के ओ जाने वाले जाने वाले जाने वाले जाने वाले जाने वाले मैं अकेला मेला वारिस कोई भी ना मेरा वारिस आएगा शैतान कोई मुझे को लेकर जाएगा वो सितम मुझे पेड़ाएगा सिर्फ नफरत सिखलाएगा हो बुराई जिसकी मंदिल ऐसे रस्ते दिखलाएगा फिर किसी इनसान को जानवर वो बनाएगा जानवर वो बनाएगा तू अगर ये चाहता है फिर कोई बरबाद ना हो तू अगर ये सोचता है फिर कहीं फरियाद ना हो कश्टी को साहिल पेला दे फूलों से काटे हटा दे रास्ता मुझे को दिखा दे जिन्दगी मेरी बना दे बरबादी से नाकामी से प्रिष्टा मेरा जोड़ के ओ जाने वाले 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 जाने वाले ओ जाने वाले ओ जाने वाले अब्दूल तुम पिछले छे महीनों से इस हवालात में सड़ रहे हो तुम चाहो तो मैकल अदालत में हाथियार, ड्रग्स और डकैती के तुम्हारी चार्च शीट बदल कर जज के सामने पेश कर सकता हो ताकि तुम्हें कम से कम सजा हो इस हमदर्दी की बच्छा है ऐसे हमदर्दी समझ लो या खुद कर सिए पर मुझे बाद्शा का पता चाहिए तुम्हें कर सबस्तों कि अप्जार तो मुझे और के अमारे को एंस्पेक्टर कि जिस आदमी का पता तो मुझे जानना चाहते हो न उसका नाम तक मेरी जुबान पर नहीं आएगा कि सारा बादशा को भूल क्यों नहीं जाते बंद कर दीजिए उसकी फाइल और खत्म कर दीजिए उसका मसला नहीं सावन्त कल तक बादशा को गिरफतार करना मैं अपनी ड्यूटी समझता था और अब वो मेरी जंदकी का मकसद बन गया है जब तक मैं उसे गिरफतार नहीं करूँगा ना प्रमोशन लूँगा ना इस जगे से ट्रांसवर सावन्त बादशा अगर मर चुका है तो मुझे उसकी लाश चाहिए और अगर वो जिन्दा है इस शहर से भागा हुआ है तो आज नहीं तो कल वो ज़रूर लोटेगा कि अगर आज शुनिया बाप देखो मेरे चार बेटें उनमें से तुम नहीं हो बाप क्यों बोल रहा है अरे भाई भाई नहीं बोलना इदर मुझे मैं यहां का भाई नहीं हूँ बेकार में अनकाउंटर में मरवा नहीं तुम दोस्ती में कुछ पूसकता हूं दोस्ती सकता है कि नहीं हां पूछो ऑफो पूछो बाभू लोहर यहां कम ही लेगा वहांता हीा शूर फासर पर सब्सक्राइब उसके चैसने की डुकान है किशाम हाँ अभी हóst और भी हुआ उसकी तुकान बहुत पुरांभ सोलेगा आज ग्योर के अच्छी यह वहां क्यूं जाएगा तुम उस दुकान को चोड़founder कर आगे चले जाओ अगे जो वहां एक पुरानी हवेली मिलेगी उस हवेली के अंदर एक बुड़ा मिलेगा लेकिन बाबू लोहार नहीं मिलेगा और उस बुड़े को पूछो कि बाबू लोहार काहां रहता है तो आपने मुझे यहाँ वहाँ यहां तो आपने मुझे पूचा कहां मिलेगा कहां रहता है थोड़े पुचा यह किसले हैं हम लोग यहां से चलेंगे यहां लेप साइड पर एक दुकान है बहुत बड़ी पुटा जल्दी बताओ कौन है आप और मुझे आँ किस खुशिमें गम में बुलाए भाई बाद्शाह पाद्शाह यह क्या हाल बना रखा तुमने क्या धंदा शुरू कर दिया भाई बाबू लोहर यह नाम कहां से जुड़ू के तुम्हारे साथ मैं सब गाने कुछ यही सब बताने के लिए मैंने तुम्हा यहा बुलाया बजरंगी जब से ये बच्चा मेरी जिंदगी में आया मैं पाच्छा बनके इसे कभी नहीं देख पाया कैसे इन हातों से लेकर मैं इस बच्चे को अपनी गोद में रखता जिन हातों में पहले से हत्यार बरे हुए थे कैसे इस बच्चे को लेकर मैं अपने पैरों पे खड़ा होता जिने पुलिस और कानून से भागने की आदप सी हो गई थी बजरंगी बाद्चा की किस्मत में सुल्तान था लेकिन मैं अपनी बदकिस्मती का साय इस बच्चे पर पढ़ने नहीं दे सकता था ना मैं दूसरा सुल्तान बनना चाहता था ना दूसरे बाद्चा को जनम देना चाहता था इसलिए बाद्चा को हमेशा के लिए खतम कर देना पड़ा मुझे बाद्चा मर चुका है बजरंगी और सपना सपना का क्या हुआ सपना बाद्चा की जिन्दगी का खुआफ बाद्चा के साथी तूट के चूर चूर हो गया बाबु लोहार की जिन्दगी में सर्फ एक ही हकीकत है ये बच्चा मेरा राज्यू मैंने अपने मुन्ने को एक अच्छा भविश्य देना है एक अच्छा इंसान बनाना है और इसके आने वाले कल के लिए मैंने अपने बीते हुए कल को तफन कर दिया और उस दिन अपकी पार्टी में कितना मज़ा आया है आप होते तो और भी मुझा आता है क्या हो मम्ता तुम खाना क्यों नहीं खाने पता नहीं मेरे बच्चे ने अभी तक खाना खाया होगा के नहीं यह क्या होगा मम्ता तुम्हें यह सब भूलना होगा भूलना होगा किसे भूलना होगा अपने बच्चे को भूलना होगा जिसे नौ महीने अपने खूल से सीचा है मैंने उस बच्चे को भूलना होगा जिसे मैंने जन्म दिया है पिक कभी नहीं बूल सकती, चाहां कर भी नहीं बूल सकती, लाग कुछ करने के बाद भी नहीं बूल सकती, आदित्या, वो हम दोनों का बेटा था, और सिर्फ यादों के सहरे, हम पूरा जीवन नहीं काट सकते, मामताब, अगर जिन्दी किसे कोछ छेंजाए, तो जीवन की जी आपतर धी, मिने हो जादे, हाँ, जाप, समालो जादे, हाँ, लग्षमाओ, झाल करें झाल कर दो कर दो तुझको ना देखूं तो जी घवराता है देखके तुझको दिल को मेरे चैन आता है ये कैसा रिष्टा है कैसा नाता है देखके तुझको दिल को मेरे चैन आता है देखके तुझको दिल को मेरे चैन आता है देखके तुझको दिल को मेरे चैन आता है हर गम उठा लूँ तनहा अकेला तेरे लिए है खुश्यों का मेला हर गम उठा लूँ तनहा अकेला तेरे लिए है खुश्यों का मेला सारा संसार दूँ जीवन भिवार दूँ जितना कहे तू उतना मैं प्यार दूँ ये तेरा मुखडा ही मुझको भाता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है तुम मेरी डैडी तुम मेरी मा हो तुम मेरा दिल हो तुम मेरी चाहो तुम मेरी डैडी तुम मेरी मा हो तुम मेरा दिल हो तुम मेरी चाहो बच्पन की डोर का ये धागा तोड़के दैडी कभी मुझे ना जाना छोड़के मेरे लिए तू कितना दर्द उठाता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है तुझको ना देखू तो जी घबराता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है इतनी देर कैसे हो गई बजरंगी स्कूल से यहां पहुंचने में सिर्फ आदा गंटा लगता और तुम्हें धाई गंटे हो गए और तुम अच्छी तरह से जानते हो अगर राजू सही वक्त पर घर नी पहुंचे तो मेरे सर पर बुरे ख्यालों का पार टूट पड़ता है अरे भाई तो अपने परेशाने किना दिया मगर जो मुस्यूबत मैं जहल कर आ रहा हूं वो भी तो सुनो अर्वं जैन्ज देश कि गवर्मेंट ना बर्त कंड्रोल पर कुछ किया ना ट्राफिक कंड्रोल पर इसनी गाड़ी आ इसा लगता अगले सिलस्थ माधूरी शिस्चित एडिश्ट सोड़के भाग रही हो हुपंजीप में ऐसे नाश्वह टो तिंग चार पंच एसाथ सब्राइब। सब्सक्राइब। जो बच्चा बरसो पहले खो गया था उसका जनम दिन मनाने में कोई तुक है अरे भाई वो स्कूल की ट्रस्टी है अब वो जनम दिन मनाई या मरन दिन हमें क्या लेना डिना यार जब बच्चा नहीं है तो इतनी शांदार पार्टी दी है कहीं बच्चा होता तो यह तो जमीन आसमान एक कर देती कहां से होता यार अरे गुमा हुआ बच्चा साथ घंटे साथ दिन अरे बहुत हुआ तो साथ महीने में मिल जाता है कपका मर खब गया होगा यार ऐसा क्यों क्याते हो बगवान करूंसे मेरी उमर लग जाए क्या का तुम ने है जड़ा फ्रसे कहो मैं बगवान से प्रसे कहो करूंगा कि आपको आपका बेटा बहुत जल्दी मिल जाए तुम्हारे विश्वास ने मेरे विश्वास को और बल दे दिया है कि इतनी मीठी बाते करते हो तो इतनी अच्छी बाते तुम्हें किसने सिखाए बाबाने बहुत खुछ नसीब है तुम्हारी मा मा मेरी मा नहीं है कौन कहता है तुम्हारी मा नहीं है मैं हूं न तेरी मा तुम मुझे मा बोल बुलेगा मुझे मा हां तो फिर बोल बेटे एक बार बोल मा मैं तेरी मा हूं पेटे फिर कभी बत कहरा कि तेरी मा नहीं है अगली बार वक्त पैसे देंगे अगली बार वक्त पैसे देंगे बाबा अचा एक बात बताओ बोलो बिटे मुझे आज मा मिली थी कौन मा कैसी मा तेरी कोई मावा नहीं है मैं तेरा बाबा हूं मैं तेरी मा हूं मेरा लावा तेरा कोई नहीं है और यह कौन गुस्ताक है जो तुझसे रिष्टा जोड़ने कोशिश कर रहा है नहीं हाँ तु मेरा है मेरा बेटा है मेरा ही रहेगा तुझसे मुझे कोई अलग नहीं कर सकता कोई अलग नहीं कर सकता कोई अलग नहीं कर सकता कोई मुझसे चीन नहीं सकता तुझे कि साई की तरह इसका पीछा करना सावंत क्योंकि यही वो कड़ी है जिसके सहारे में बात्षा तक पहुंच सकता हूं सलाव सब कि अब तो है कि अब तो है कि अब कि साथ साल के बाद के पिंज्रे से बाहर निकल का आया है मेरा पिल्ला कि इस सरकारी इसे में तुम से के मिलने नहीं आसके अप्दूर का कि थो यहन्त साथ सालों में बाशा आपसे भी मिलने में है ओ इसका मतलब है कि बाश्चा ने सारी रखम लेकर हमसे रिष्टा दोड़ लिया मुझे दौलत नहीं बाश्चा की जुरूरत है आज तो मागए मुझे मेरे हाथ-पाउं मिल गए लेकिन मेरी असली ताकत बाश्चा है और ताकत के बिना हाथ-पाउं वाला आदमी भी अपाईज होता है मुझे बाश्चा चाहिए हर हाल में हर सूर्फ में हर कीमत पर बाश्चा को ढूनना मुश्किल जरूर है से था लेकिन ना मुंक नहीं यहमोरी अलो प्क्रफद मुएब isto कसो पाहिए एक गजैंगे वो च अगैंगे कर दो को सब उकांग हूँ कर दो चमक चम चम के अंगूरी बदन चमक दम दम के अंगूरी बदन क्यासी है मेरी बाहे जीया है बेकराद चमक चम चम के अंगूरी बदन चमक दम दम के अंगूरी बदन कोई पड़ा है मेरे जुपके के पीछे कोई पड़ा है मेरे जुपके के पीछे कोई पड़ा है मेरे जुपके के पीछे कैसे चुपाऊं कैसे दबाऊं शोला जमानी का सही न जाए मुझसे तेरहा की जलन आंगूरी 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 आंग शाम सावेर तेरा रस्ता निहारू तन्हा केली सारी बेना गुजारू शाम सावेर तेरा रस्ता निहारू तन्हा केली सारी बेना गुजारू किसको सुनाओं, किसको बताओं, हाल बुरा है दिल का दरब्द नहीं जाने में दर्दी सजन अंगूरी, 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 अंगूरी चमक चमके, अंगूरी बदन क्यासी है मेरी बाहे, जिया है बेकरार तकाना मुझे से, आजाना मेरे लाद चमक चमक चमके, अंगूरी बदन अंगूरी, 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 अंगूरी जमजम के अंकूरी बजन क्रिक का अब्दू अब्दू बाध्चा का है बता मुझे बाध्चा का है यहीं तो मैं तुमसे जानना चाहता हूं कि बादशा का है तुम मुझसे पूछा यह उस परेवी के बारे में मैं कुछ नहीं चांते दोका दिया है उसमें मुझे उधर मेरा मामा शराब में खुल-खुल कर मर गया और मैं नाचते नाचते यहां तक आगई इस उमीद में कि एक दिन बादशा मुझे मिलेगा तो मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूँगी बादशा से बदला लेना मेरी जिन्दगी का आखरी मकसद है और तुम्हारे मकसद को पूरा करना मेरा मकसद है राजू, इदार आओ आओ न बीटी कैसे हो अच्छा भूख लगी है देखो आज मात तुम्हारे लिए क्या लेकर आई है आहा इसाब कुछ मेरे बेटे के लिए अच्छा अब मुझे जल्वी से बता तुम्हें क्या-क्या पसंद है मैं आपका ये खाना नहीं का सकता क्यों क्योंकर मैं ये खाऊंगा तो मेरी रोटी बच जाएगी बाबा नाराज हो जाएंगे शायद डाटेंगे भी अच्छा तो फिर ऐसा करते हैं तुम ये खाना खालो और मैं तुम्हारा टिफिन खा लेती हूं हाँ अब तो तुम्हारे बाबा नहीं डाटेंगे ना नहीं नहीं डाटेंगे बेरी गुद चलो बैठो आप ये आप भी खाये ना खालो तुम्हारे खाना अच्छा लगा इतनी सारी चुजों में पहरी बाद खायो बहुत अच्छा है आपको मेरा खाना कैसा लगा बिल्कुल हमारे बेले जैसा बहुत अच्छा बहुत प्यारा और बहुत स्वाधिश्ट अच्छा राजू कल तुम मेरे साथ घूमने चलोगे हां नहीं कल नहीं क्यों कल स्कूल है ना अच्छे बच्चे अपनी मा की बात कभी नहीं टागते अब लुक बहुत घूमेंगे बहुत मजा करेंगे और मैं तुम्हें धेर सारे खिलाने दिलाऊंगी पर स्कूल वह सब तुम मुझ पर छोड़ता है जाजो बटे आओ खाना खालो बाबा आज मैं खाना निखाऊंगा क्यों मुझे भूग नहीं है तेरे तबे तु ठीक है ना मेटे हां सिर्फ भूग नहीं है ऐसा करता हूँ आज मैं अपना खाना कुछ शेर को खिला कराता हूँ शेरू कुछ शेर गशी हां वो है बटा आप पिर से गिरेंगे प्रिये गलाजू बबब बबब बबब, बबब बबबब बबबब मेरे बेटे को आप जैसे लोगों की महरबानिया नहीं चाहिए ना कि आप जैसे बड़े लोगों की तया चाहिए उसे मेम साब हम गरीबों के पास एक ही चादर होती है जो आख खुली रहने तक होड़ी जाती है आख बंद हो जाने के बाद उसी का कफन बना दिया जाता है आइंदा से हम गरीबों की चादर को बढ़ाने की कोशिश मत कीजिएगा लेकिन मेरा कसूर क्या है मैं तो सर्फ उसी प्यार दे रही हूं और कौन कहता है कि प्यार बाटने से आपके लिए उसका प्यार कम हो जाएगा बच्चे स्कूल में जिने अमीरों के प्यार की सक्षर होता है और अगर यहां ना मिल पाए तो किसी अलाथ हाले में जाकर अपने प्यार को बन माने तरीके से बाढ़िएगा मगर महरबारी करके मेरे बच्चे को भूल जाहिएगा कि अधर धार्स थाली जाएग कि अधना थाव करत लगत्यत में मैं तोुझा पहने लां建рах बेशनों शीम इसीत में यह तुभवwhen लेकिन किसी दूसरे की दी हुई खुशियों की भीक मैं तुझे नहीं लेने दूँगा 25 हजार के एवस में मैं अपनी दूद्गी को मौत के हवाले नहीं कर सकता मासर जी मैं खत्रा मोल ले सकता हूं लेकिन यह तो आत्मात्या है तुम फिल्म इंडर्शनी के नमर वन स्टंट मैं हो तुमने तो कई खतरनाक स्टंट की हैं और आज इस स्टंट के लिए तुम मुझे ना बोल रहे हो लेकिन सलीम नहीं हो सकता कैसे नहीं हो सकता मास्टर जी यह मेर फिल्म का सबसे हाइलाइट स्टंट है I cannot I cannot compromise on it यह तो स्टंट हो नहीं पड़ेगा लेकिन सर यह खतरनाक स्टंट अगर सलीम नहीं कर सका तो और कॉन करें यह काम मैं कर सकता हूं मुझे सिर्फ एक मौका दीजिये इस खतरना काम को अंजाम मैं दूंगा मेरा विश्वास कीजिये मैं सिम्तिहान में खरा उतरूंगा साहब और तुम एक मौका दीजिये I think you let him do it okay good luck all cameras ready roll cameras action well done good luck yeah कि मैं क्या किया बाबा बेना सुचे बेना समझे आप अगर आपको कुछ हो जाथा तो तो मेरा क्यों था बाबा yeah was a minor कोई कुछ नीचा एक कीोजी फूरने बाप क्यों के जाए happy काव अब अशए तबस जो काभी दो जो मेरे मान היה के रहरा ही yup बाबा राजुर राजुए कर दो पाश्या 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 वो तुम देखते ही पैचान गया था पी मौत का ऐसा खेल सिर्फ वाश्या ही केल सकता है यजय कर दिप दिखार अजय की तर्चानों धिवते कर दो यजय कि एक अपतला को कर दो है कि नो और है कर दो की लिए के लिके अधन। घड कि एक की बाई। चली जाओ यहां से अपने पुराने दोच से बात करने का ये सलीका तो नहीं है बाशा पिछले साथ सालों में तू एक दिन भी मुझे से मिलने के लिए जेल में नहीं आया खेर एक शरीफ आदमी दूसरे शरीफ आदमी को भूल सकता है लेकन एक गुनयकार दूसरे गुनयकार को नहीं भोलता है कि ले तने दिनों के बाद जेल से बाह निकलके आया और तुझी मुझे मिलके खुशी नहीं हुई देखो नहीं मुझे अपनी जिंदगी के बारे में कुछ सुनना है नहीं मुझे तुमने कोई दिल्चस्पी है चुप-चप यहां से चली जाओ चला जाओंगा पहले मेरी रुपे मुझे वापस कर दो कौन से रुपे की बात कर रहे हो तुम वहरे फोले भंडारी जराई अपने यहां पर दिमाग पर डाल के याद करने की कोशिश करो कि जब पुलिस ने मुझे गरफतार किया था तो वह रुपे तुम्हारे पास था पुलिस ने अपने कब्से में कर लिया था मेरे पास कुछ नहीं है कुछ नहीं है कुछ नहीं है तो यह घर पर यवारी का बटवारा होता है तुने अपनी किसमत बुलंद करने के लिए हम सब के साथ दोगा किया बस इसके बाद अगर एक लवज भी अपने मूझ से निकाला तो तुम मेरा वो रूप देखोगे जो मैं हमेशा के लिए बूल गया बाश्या तू अपने आपको बूला सकता है लेकिन सुल्तान ना तो तुझे कभी भूल पाया है और ना ही कभी भूल पाएगा याद रखना सुल्तान वो बारूद है जिसे मेरी एक छोटी सी चिंगारी जला कर तेरे इस खुश्यों बरे खलियान को राग कर देख सुल्तान के मुँपे मारा है बार्शा अब या तो सुल्तान यहां कर इसका हिसाब लेगा या तुझे वहां जाकर इसका जवाब देना होगा इसका फैसला मैं तुझ में छोड़ा तो अब मुझे यह पता करना होगा कि बाबू लोहार कौन है रुक जाओ सुल्तान मैं यहां सिर्फ यह समझाने आए हूँ तुम्हें कि अपने जंगली कुत्ते और गीदर को समझा के रखना कि शिकारी बनने की कोशिश ना करें मुझसे जितना दूर रहेंगे उतना ही इनकी जिंदगी बनी रहेगी और सेहत में बरकत भी होगी इतन होने के बजाए सीधे आग उगलने लगा अपने रिष्टे के बारे किस रिष्टे की बात कर रहे हो सुल्तान किस रिष्टे की एक रोटी के बदले में तुमने मुझे चानवर बना दिया हर दाने का हिसाब तुमने मुझसे गुना खरवा के लिया अब ना कोई कर्ज है त किस्सा है तुम्हारा मेरे साथ मैंने तेरे भूके और नंगे बच्पन को नई जिन्दगी थी मुझे बाप का दर्जा देने की बजाए मेरा बाप बनने के कोशिट मत कर बाप तुम्हें बन चुका हूं सुल्तान एक बाप के दिल में बेटे के लिए कितनी महबबत होनी चाहिए यह मुझे तुम से समझने की जरुत नहीं है एक बाद तुम मुझसे समझ लो आज के बाद तुम्हारा रास्ता लग मेरा रास्ता लग पाश्या चुर्म की दुनिया में आने के अन्गिनत रास्ते हैं लेकन यहां से बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं बच्पन से लिकर आज तिक तर्क तुमने मुझे चाना है सुल्तान पहचाना नहीं है मैं फैसला नतीजे की परवा करके नहीं करता आखरी फैसला कर चुका हूं इसलिए या आखरी मरथ greater आया दोबारा लोटके नहीं आऊंगा अच्छा रहा हो सुल्तान अबाश्या तुम्हारी आदाश को क्या हो गया बेटे यहां आना सिर्फ मेरी मर्जी से होता है और यहां से जाना भी सिर्फ मेरी ही मर्जी से होता है कान रोकेगा मुझे पीछे मुड़कर खुद देख लो अज़ख छुद आखुद ओप जाना मुझे टता है घर अज़ख गालो इस उपज़ख उप जजब देख पो अज़ख पीज़ग ।बल प्रुबल देख खुबल झाउबख फुद गए तो अगर नाइज बाच्छा जिंदा होता तो तुम लगोंगे सित्दा गार देता ये पाबू लुहर कहाता है जिसमें बाच्छा से भी ज्यादा ताकत है लेकिन इस पर एक लगाम है जिसे इंसानियत कहते है जिसे नहीं तुम लोग समझते हो नहीं समझपाओगी यहादसा तुम लोगों के लिए इशारा नहीं, मेरी तरफ से आखरी नजियत है नहीं अब कुर बाश्या को मारने की गलती मत करना वक्त ने बाश्या की ताकत और खुबियों को और बढ़ा दिया है ये तो एक छोटा सा इम्तिहान था जिन्दा बाश्या हमार लिए बहुत एहमियत रखता है हमें उसकी बहुत जरूरत है और अब्दुल, मैं हर हार में उसे लोटा कर वापिस लगा ये नमस्ते अंकिल नमस्ते बाबू लोहार ही रहते हैं हाँ, आईए न, आईए वो अभी घर पर नहीं है आते ही होंगे अब बैठिये न, मैं आपके लिए पानी लेके आता हूँ बैठिये तैंक यू, क्या नम है आपका? राजू कितने साल के हैं आप राजू? आठ साल और कौन सी क्लास में बढ़ते हैं आप? POTSTNARD आपके पिताजी का लाम है? BABU Lohari तो मेरे बाबा का लाम है राजू, तुमारे बाबा की दस्वीर है नो ours है? मैं अपने बाबा की दस्वीर को संभालर यह रहते का ताल कर दद té Almost जान है बस इसलिए मैं आपने बाबा की तस्वीर को भी बहुत सम्हाल की रगता हूं यह देखिए मेरे बाबा दुनिया के सबसे अच्छे बाबा है अगर मैं किसी चीज के वारे में सोच भी लेता हूं तो मेरे कहने से पहले ही ला देता है वो बाध प्यार करते हैं वह मुझ्य से देखोना हम और लॵहार की दुकान उनी की है वह राद दन लोहा कूबते हैं गाकी पर लिख सकूँ उनके एक दोस्त है इंस्पेक्टर प्रधान वो मुझे उन्हीं की तरह नेक और इमांदार बनाना चाहते है बाबा अंकल यह बाबा है बाबा ही है मैं आपका नाम पूछना ही भूल गया इंस्पेक्टर प्रधान इंस्पेक्टर प्रधान राजू अंदर जा शेरू को लगए जाए आव शेरू बहुत ही प्यारा बच्चा है बहुत अच्छे और उचे संसकार इसे मिले हैं तुमसे बाबू लोहार दरसल साथ सालों से मैं एक मुझरम की तलाश कर रहा हूं इस इंतजार में तरक्टी के कई मौके आए और मैंने ठुकरा दी इसलिए मैं इंस्पेक्टर था इंस्पेक्टर जी रह गया तकर दिग्राज मुझे लग रहा है जो कुछ मैंने खोया उससे कहीं जादा मैंने पालिया वो सामने भगवान बुद्ध को देख रहे हैं वरसों बाद जब वो बुद्ध बनकर लोटे तो उनकी पत्नी अपने बेटे के साथ उनके पास महुझी बहुत क्रोध था उनके मन में बहुत कोसा उन्होंने भगवान बुद्ध को क्या अधिकार था आपको एक बच्चे से उसके पिता को छीनने का है कि खिक पत्मी को थ्याग दिया आपने ऐसा न्याएक क्यों किया मुद्री ने कहा कि तुम्हारा पती plea सिधार्थ था इस पच्चे का अधिया सिधार्थ था ज्यो तुबह चोड़ कर गया büy के सिधार्थ लेकिन आज जो तुम्हारे सामने खड़ा है वो सिध्धार्त नहीं बुद्ध है आत्मा बदल जाने से शरीर का कुई महत्म नहीं रहता बाबु लोहार बर्सू से मैं जिसे ढूंड रहा हूं वो कोई और है और आज इससे मिलके जा रहा हूं मुझे दूसरा हूं मुझे माफ कर देना पर हां तुम बाकई उधार का नसीब लेकर नहीं आया हूं तुमने अपनी एक प्समत भुद बनाई है मेरा अंदाजा गलत था सावंत तुम सच कहते थे पात्षा के फाइल बंद कर दो पात्षा तो कब का मर चुका है अब बाबा स्कूल में रोज़ों ऐसे फंक्शन थोड़े ही होते हैं सब बच्चों के मुमी रडी आएंगे आप भी चलिया ना मैं कभी जिन्दगी में किसी फंक्शन में नहीं गया फिर आज जा कि क्या करूंगा और वैसे भी बहुत काम पड़े हैं तू जा मैं तेरे साथ रहूं न रहूं लेकिन मेरा शिवात तेरे साथ हमेशा रहेगा अरे राजू ए राजू राजू कहां भागे जा रहे हूं देखे मैडम आपके साथ ना तो मेरा कोई रिष्टा था ना है और नहीं जूर सकता है बाबा के लाव मेरा इस दुनिया में और कोई नहीं है और उनकी खुशी से बढ़कर मेरे लिए और कुछ नहीं है इसलिए मैं आपसे हाथ जोरके में दिकता हूं काइंदा से आप मुझसे मेने की कोशिच ना करें इसलिए राजू मैडम उपर सब लोग बोर्ड रूम में मीटिंग के लिए आपका इंसदार करें अभी अभी ख़वर में लिए का मनीश की तबियत खराब है तो आज मदस्दे के इस फंशन पर गाना कूं गाएगा कौन गाएगा अरे अपना राजू भी तो अच्छा गाता है मदस्दे पर गाजू क्या गाएगा उसकी तो मा ही नहीं है वो क्या चाहिए मा क्या होती है वो क्या है वो क्या होती है मा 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 ओ मा पास बुलाती है कितना रुलाती है याद तुमारी जब जब मुझे को आती है आती है पास बुलाती है कितना रुलाती है याद तुमारी जब जब मुझे को आती है आती है के सर पे मंता की दुआए है पिसमत वाले वो है जिनकी माई है जिनके सर पे मंता की दुआए है पिसमत वाले वो है जिनकी माई है जिसम तो होता है पर जान ही होती उनसे पूछो जिनकी मा नहीं होती लोरी सुनाती है छुपके सुनाती है याद तुमारी जब जब मुझे को आती है आती है आजा सीने से तुझको लगा लो मैं चीर के दिल को धरकन में छुपा लो मैं आजा सीने से तुझको लगा लो मैं चीर के दिल को धरकन में छुपा लो मैं सावन बन बन के मेरी आँखें बरसी है तेरे लिए कितना ये पल पल तरसी है कितना सताती है जाने जाती है कितना सताती है जाने जाती है याद तुमारी जब जब मुझे को आती है हाती है हाती है माँ, माँ, मिस्टर उबराय, इस तरह के केसेज में अक्सर मरीजों की दिमागी हालत ऐसी होती है, इनकी शारी रिक्षक्ति, इनके मानसिक दबाव के कारण टूट जाती है, मैंने इन्जेक्शन दे दिया है, बहुत जल्द होश आ जाएगा, अच्छा है मिस्टर उबराय, थाइए, तरह को जाएगा, आपको यह नहीं बता है, कि आपको यह गाना सिखा है, किसने, मेरे बाबा ने अंक्र, अच्छा, मेरे बाबा इस दुनिया के सबसे अच्छ बाबा है, अंकल हम करीब है, फिर भी उन्होंने मुझे कभी किसी चीज की कमी नहीं मैसूस होने दी, तो राजू, यह बता, अगर आपके बाबा इतने अच्छे है, तो आप हमें उनसे मिलाएंगे ने, हाँ अंकल, ओके, लवली, चलो, आएए, थांक्यू, आएए ना, अंकल आप बैठिये, मैं अपने बाबा को बुला के लाता हूँ, बैठिये ना, हाँ, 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 हाँ राजू, यह तस्वीर किसके है, मेरे बाबा की, और ये, ये तो मैं हूँ, क्या हूँ, आपकी अखों में कुछ चुप गया क्या, खुशी भी कभी चुपती है, बैठिये, आज मुझे किसी खरीब के जोपड़ में, अपनी जिंदी की सबसे बड़ी दॉलत मिल गई, मैं बाबा को बुला के लाता हूँ, कहा है तुम्हारे अंकल, यही पर तो थे अभी, यहां तो कोई नहीं, पता नहीं कहां चलेगा है, यह क्या है, पड़ो, बाबू लोहार, औरन मेरे घर पर मुझ से आकर मिलो, मिस्टर ओबरॉय, आपने मुझे बुलाया है, आओ बाबू लो, जितना तुफान घर के बाहर है, उसे कहीं बायानक तुफान, मेरे पिल के अंदर उठा हुआ है, तो इसमें, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ, सिर्फ तो मही वो शक्सों, जिसकी मदद से ये तुफान हमेशक लिए थम सकता है, साहब मैं लोहार हूँ, सीधी चोट करता हूँ, और सीधी पात समझता हूँ, आज से तकरीबन साड़े साथ साल पहले, एक ट्रेन आक्सिडेंट में, हमसे हमारा बेटा बिचड़ गया थ हाँ मेरे साथ, बाबू, यही वो कमरा है, जिसमें पहली बार हमारे बेटे ने आखे खोली थी, उस मासूम की हर चीज हमने बड़े प्यार से सम्हाल कर रखी है, सिर्फ मेरी पत्नी ममता को विश्वास है, कि हमारा बेटा जिन्दा है, इसलिए हर साल भोस का चनम दिन मना दी है, और उसके तोफ़ों को सहेज कर संभाल कर रहा, रखी है, लेकिन यह सब पुछ तुम मुझे क्यों बता रहा होगा, क्योंकि बाबू, मैं उस बच्चे का बाप हूँ, और ममता उसकी मा, जानना नहीं चाहते हैं, कि वो बच्चा कौन है, वो बच्चा यह है, बाबू, तुम्हे हमारा बेटा कैसे मिला, आपका बेटा, किस बेटे की बात कर रहा है या, जाह बनने की कोशिश मत करो, राजू हमारा बेटा है, मैं जानकर अंजानने ही पन रहा हूँ, साहब, आप जान मुझ करें, खुद गर्स की तरह मेरा बेटा मुझसे चीनना चाते है, राजू मेरा बेटा है मेरा बेटा है राजू बाबू मैंने राजू की तस्वीर तुमारे घर पर देखी है यह इत्वाक नहीं हो सकता राजू को देखा ममता के अंदर ममता उमर परती है यह भी कोई इत्वाक नहीं हो सकता ममता की लोरी हुआ करती थी आज वही गीद बनकर राजु के जबान पर आगे ये भी कोई तफाक नहीं हो सकता तुम्हारा राजु हमारा खोया हुआ युवराज जब मेरी ममता को पता चलेगा कि उसका बेटा सिंदा है उसे एक नहीं सिंदगी मेरे जाएगी अवल तुम मेरे राजु से मुझे कोई अलग नहीं कर सकता क्योंकि उसके बगहर में एक पल भी जिंदा नहीं रह सकता मेरी सास है वो मेरी धडकन है वो लिकिन फो मेरा खून है किस खून की बात कर रहे हैं तुम्हारा बच्चा जब एक साल का था तो पांच किलो का होगा मेरा बच्चा तीस किलो का है उसकी रगों में मेरा पसीना खून बनके दोड़ रहा है उसके जिसम में जो परकत आई ये वो मेरे कमाई की है मेरे महनत की है मैं देखता हूं मेरा बच्चा मुझसे कौन अलग कर सकता है अब समझने और समझाने का वक्त गुजर चुका है ये लो ये सारी तौलत ले लो और अपने लिए एक लोही की पैट्री कड़ी कर दो और ये लो ये लो ये चेक पर इसमें ऐसी रखम लिखतो ताके तुम्हारे साथ पुश्टों तक गरीबी की हिम्मत नहों कि तुम्हार पेटा लोटा दो पुझे अब पेटा लोटा दो अब आपकों कर बाप का सौदा करते हैं चलो हमने आपकी ये दौलत ले ली और अब हम आपकी ये दौलत वापस देते हैं सारी जिन्दकी हम आपका गुलाम बनकर जिएंगे उसके बदले में हमें वो बच्चा वापस देतीजी अरे वो बच्चा तो दूर की बात है वो कमरे में जो पालना पड़ा हुआ है वो ही हमें देतीजी जिसके अंदर आपकी बतने की ममता कूट-कूट के भरी हुई है ते सकोगे आप ते सकोगे वो बच्चा तुझे मिला तो उसका चनम दाता नहीं है भाबू उसके माता-पिता का अधिकार और राजू का भागे भी क्या तू छीन लेगा राजू उसका खूनक तेरा नहीं कहां लिया आए हो मुझे तुम्हारी मन जिन थक मतलब बाशा को मैं छूबी नहीं सकता क्योंकि सुल्टान उसे जिन्दा देखना चाहता है लेकिन तुम्हें अपने अपमान का बदला लेना है और इसके लिए तुम आजाद हो और आपाशा का गल्ड़ पाशा का बदला है वो मम्ता जिसकी शादी के परसोबात तक कोक सूनी रही है मन्नते मांग मांग कर भगवान से एक बच्चा पाया मैंने और वो बेटा देकर उसी ने मुझसे छीन लिया मैं साथ साल तक उस भगवान के चर्लों में सर रखकर भीक मांगती रही पर वो खामोश रहा मैं साथ साल तक परियाद करती रही साथ साल तक बुखारती रही मगर उसने मेरा बंच्चा मुझे नहीं लोटाया तुम मेरी लिए उस भगवान से भी बढ़कर हो क्योंकि तुमने मेरे बच्चे को एक नहीं जिन्दकी दी उसकी तक्दीर बनाई उसे सिंक्षा संस्कार देकर इंसान बनाया जो वर्दान मुझे वो बगवान नहीं दे सका आज आज वो भीक तुम मेरी जोली में डाल सकते हो मैं तुम्हारे तामने हाथ जोड़ती हूँ बाता ठीकती हूँ मेरा बच्चा मुझे लोटा दो मेरा राच्चा मुझे लोटा दो मेरा बच्चा मुझे लोटा दो अगर तुम पत्थर बन जाओगे तो दुनिया में इंसान पर से इंसान का भुरूसा उड़ जाएगा अपनी खामुशी को तोड़कर राटा दो मेरे मच्ची को इंकार मत करना, देओं इंकार मत करना, मेरो बच्चा चलो मुंता, चलो तुम्हारे आंसों से मंदिर में पत्थर का भगवान पिगल सकता है, लेकिन ये आदमी है, नहीं इसकी खामुशी ने हम हमारे जवाब दे दिया है अब यहां अपनी मम तक और जलील मत करो चलो जो नहीं जो अब प्लीस टेशन अदित्योबर्य मैं तुम्हारे मावी के हकदार तो नहीं और नहीं तुम्हारे प्यार के काबिल हूँ मैं तो वो बतनसीब हूँ जिस्ते अपने सपनों के संसार को खुद अपने हाथों से चला लिया वो अभागन हूँ जिस्ते अपनी जिन्दगी की सारी खुशियों को पाकर शक की पहलीस पर कुर्बान कर दिया और आज आज अपने हाथों से अपनी जिन्दगी को खतब करने चली आई थी पर यहां के पता चला तुम आम इंसान से बहुत उचे हो मैं ढूट चुकी हूँ बाच्चा मैं अंधेरों में खिर चुकी हूँ मुझे मुझे तुम्हारा साहरा चाही तुम्हारे खोश्यों की रौश्णी चाहिए तुम्हारी मौहबद चाहिए मुझे माफ कर दो बाच्चा मैं अपने दिल पर हाथ रखकर आज में यही कशमगाती हूँ कि मेरी हर साथ मेरी हर दडकर सि cela तुम्हारी अपनत है सिर्फ तुम्हारी बाबू लुहर बाबू लुहर ने पूरे समाज के सामने इंसानियत, नेकनिती और एक मददगार इंसान होने की मिसाल काइम की है इंस्पेक्टर परधान की गवाही और स्मूतों की बिना पर आदालत इस नतीज़े पर पहुंची है कि राजु को असली माता-पिता मिस्टर एंडमिसेज ऑबराई ही है और इसलिए या अदालत बाब लोहार को हुक्म देती है कि राजु को उसके असली मात्यपता के हवाले कर दे अगर सिए धुर्ट इन्या अओंर्त वोर्ट इन्युट इन्युट बाप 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 बा इस रोटी से बहुत कहरा रिष्टा है बाशा का इसी रोटी की खातिर मैंने उसे इनसान से जानवर बनाया था मेरे टुखडों पे पलने वाला मेरा वफादार जानवर आज इनसान बनते ही बगावत पर उतराया नहीं मुझे वो इंसान नहीं मुझे मेरा पाल को जानवर चाहिए मुझे मेरा बाश्या चाहिए मुझे सिर्फ मेरा बाश्या चाहिए अहा यह देखो फायर एंजन और यह देखो इसकी जो है लाइट्स ओन आफ होदी रहती है यह देखो और पता है सबसे बैस क्या है जम्बो जेट मुझे बाबा के पास जाना है जो तुञे पसंद है ले ले यह सब राखवा दू मेटा तरे लिए मुझे बाबा के पास जाना हो आधि हम ऐले हम आभा मा मा में बाबा के बिल्व नहीं जीजिएकता मा नमा मुझे बाबा के बास लेजा ंडाम हो Communist माची, आधित्या, मैं आपसे कुछ मांगना चाहती हूँ पता नहीं क्यों, आज अपने बच्चे को पाकर उझे एहसास हो रहा है कि शायद मैंने उसे हमेशा के लिए खो दिया है हर मापाप की जिन्दगी की सबसे बड़ी ख्वाइश उनके संतान की खुशी होती है और मैंने अपने स्वार्थ के लिए अपने बच्चे की खुशियों का बलीदान कर दिया नहीं, मैं अपनी ममता की वज़े से एक हुद कर्दमा कभी नहीं बनूगी जो अपने बच्चे को पाने के लिए उसे उकी खुशियों चीने जहां रहकर मेरे बच्चे को खुशी मिलती है उसी में मैं खुश हूँ जिसके साथ रहकर वो सुखी है उसी में मेरा सुख है मैं राजो को उसकी खुशियों लौटाना चाहती हूँ और यह उमीद करती हूँ कि इस पैसले में आप मेरा साथ देंगी कि मैं जीत कर भी हार जाओं और वो हार की भी जीट जाए कर दो करो तुम लोग और राजु को का ले जा रहे हो ये रोटी बाब लुहार को दे देना वो सब समझा देगा खलोग को लेग़े साउनने है सबस्क्ता हूं लीजिए कि लीज़ी बेदू लाज्ट में देगा कि अंध्यिए अप में में न चैनिक हूं भीड़ा आधि खला ले जा उस बंले को. इस कंले के अंदर बाशा की जान कैय देग inac week और इसकी जान के बदले में मैं बाशा को फ़र से अपना गुलाम जुड़ाँगा बाशा मेरह गुलाम था मैं और हमेशा रहेगा बाशा मैं तुम्हें कहा तारा सुल्तान मेरी जिंदगी में दखल अंदाजी बद करना मैं तुम्हारी चान लेकर रहूंगा बेड़ा बार्शा तुझे अपने इस पुड़े बाप का अपने अपने उस रिस्ते का वास्ता है जिसे तू तो भूल चुका है लेकर मैं कभी नहीं तुझे मेरे बास वापस ग्लाओ के लिए इसके लाबा मेरे बास और कुछ आरा ही निटा तो मेरा जनून है बटे तू मेरा जनून है पर तेरी जन्त की यह बच्छा है जहां बेटा अप्ले इस बच्छे को लेकर कि दूर चला थाहां भाबा हुष पाबाबा है लई मेर बाबा, बाबा, चोड़ो मुझे, बाबा, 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 चोड़ो मुझे, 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 सुल्तान, इस मिले की वज़े से तुने मुझसे अपने बाद सुल्तान से पकावत की इसकी तुझे सदा मिलेगी बाश्चा आए बाबा बाबा ऐसी सदा जिससे तेरी रूख काब उठे यह मेरे शिकारी कुट्टे है जो तेरी मासूम से पिल्ले की बोटी-बोटी नोच डालेंगे और तु तु कुछ ही नहीं कर सकेगा जादे बाबी रुख एंसान की मौत यानि कि तेरी मोत है क्या है जई सब्सक्रण अई ते ए हम था हम दो आई टार्च वर आगा ठार्च तुमानि कर स्रिज्द एकले ऐप एिर लाउराrah ya in ... hap! ... जोर्णों जोरनी चांब! BABAA! BABAA!!! BABAA!!! BABAA~~ BABAA!! BABAAA! BABAA!! चाह हा ऊओ आया मझा हा आई। लुट् हा आई mniej या इव अ व्लतान! कि खुआ है एह है तंग कि अजे घुआ है अजय है यजय तुआ है अजूँ! अजूँ! चंहाँ दो आए! goodness me ध centre आपका आपका प्यायर! अका आपका आपका आ आप कि पतरेघो फशीश, हbahn Supp ? प्रसुप और क कक रचल प्रसुप लॉठो प्रसुप वो दोल कि दोल कि हाब हा? हा ख़ो हلي दे, हो इत मा झाइ का पॉटस्या पॉट स bon का पॉटस्चरी पॉटस bart Cem . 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 वार्ण ए никогда अब Dre मकर मेंक सा सुछ है मanहें को ऑन प्राइब हा हा नचरो इडियो इडियो misht थना आप कहां जा रहे हो बाबा मुझे छोड़के मर्च आओ बाबा मुझे आपके अलाव कोई नहीं चाहिए कुछ नहीं चाहिए नहीं जी सकता बाबा नहीं मैं आपको कहीं नहीं जाने दूंगा मैं तुम अपने बाब के साथ रहोगे यह मेरा होकम है सब्सेटों तुमने जौए आपको болगा मैं जानता हूँ कि आप मेरे बिना एक पल भी नहीं रह सकते और अगर आप चाहते हो कि मैं अपने माबाब के साथ रहू तो ठीक है बाबा, मैं आपकी खुशे के लिए कुछ भी कर सकता हूँ कुछ भी आप भी जो कर रहे मेरे भले मेरे बविशे के लिए कर रहे है न बाबा मैं आपके बिना जीतो नहीं सकता बाबा लेकिन आपकी आगया का पालू करने के लिए मैं ये कोज़िश भी कर लूँगा मैं जा रहा हूँ बाबा रिष्टा दिलों का तोड़े न ढूटे सासों की डोरे बनके न जोटे जाओ के कैसे तुम मझ को छोड़के जन्मों का नाता पलभर में तोड़के जन्मों का नाता पलभर में तोड़के अपनों से ऐसे कोई दूर जाता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है कि नटु़, विहा जो! पलीज़ जो ढूई। पलीज़ जो! जो जरां कमा लिहा जरां, जरां? बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब बबू, हमारी खुशी, हमारी जिंदगी हमारा बच्चा है और इसकी जिंदगी तुम्हारे बना धुरी है क्या तुम इसके खुशी के लिए हमारे पास, हमारे साथ एक परिवार के तरह नहीं रह सकते है भगवान जब महर्मान होता है, तो सब को अपनी मंजिल तक पहुंचा देता है अरे मिल गई, मिल गई, हमें भी अपनी मंजिल मिल गई आपके मुबारक कदम हमारे घर में क्या पड़े, अखिर मैं भी बाप बन गया बेटा हुआ है बेटा, तो भी बिल्कुल अपनी मा पर गया है अच्छा, अजरा चॉप्टर बिखा दो, वाका है अपने बाप पर गया है मेरा यार दिल दार बड़ा सोडा, मैं देखो बार बार इस तो मेरा यार दिल दार बड़ा सोडा, मैं देखो सारा प्यार इस तो